देखिए, बहुत लोगों का सपना होता है टीचर बनने का, लेकिन उनको पता नहीं चलता है कि टीचर बनने के लिए कौन सा कोर्स करें, क्या पढ़ें। और इसी बीच आज एक और खबर निकल के आई है, जो लोग bed special education का कोर्स किए हैं। तो हम दोनों चीज़ें बताएंगे कि टीचर बनने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, कौन सी डिग्री चाहिए, और यहाँ पे bed और bed special education में क्या अंतर है, कौन सा हमें कोर्स करना चाहिए। देखिए, यहाँ पे जो खबर आई है उसमें कहा गया है कि पहले क्या था कि bed special education course वाले केवल छठवीं से आठवीं तक के बच्चों को ही पढ़ाते थे, ठीक है। लेकिन नए नियम के अनुसार अब ये पहली से पाँचवीं तक के शिक्षक भी बन सकेंगे। मतलब कि अगर आप bed special education course किए हैं तो आप पहली से पाँचवीं तक के बच्चों को भी पढ़ा सकेंगे। तो फिर भाई bed में और bed special education course में अंतर क्या है? दोनों तो सुनने में एक ही लग रहा है, स्पेशल लग गया तो क्या इसमें स्पेशल हो गया? तो देखिए, दोनों ही दोनों ही ग्रेजुएशन लेवल का डिग्री है, ठीक है। चाहे आप bed करें, चाहे bed special education course करें, दोनों के लिए एडमिशन होता है, दोनों के लिए कॉलेजेस हैं, दोनों के लिए आप चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अब अंतर क्या है, देखिए bed जो है वो नॉर्मल स्टूडेंट को टीच करने के लिए ट्रेन किया जाता है। नॉर्मल मतलब आप समझ रहे हैं। अब इसमें क्या होता है कि जो bed special education course होता है उसमें थोड़ा जो फिजिकल डिसेबिलिटी जिसको है, जैसे कि जो सुन नहीं पा रहा है, जो देख नहीं पाता है, जो बोल नहीं पाता है, जो जिसको लिखने में समस्या है, उनको किस तरह से पढ़ाया जाए, क्योंकि टीचर बनना बहुत मेहनत का काम होता है। टीचर मतलब टीचिंग करना, बच्चों को डील करना, जो कि बहुत टेढ़ा खीर होता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो ठीक से समझ नहीं पाते, उनको आप कैसे टीच कीजिएगा। तो उसके लिए क्या किया जाता है कि एक स्पेशल ट्रेनिंग दिया जाता है कि अगर कोई बच्चा देख नहीं पा रहा है, सुन नहीं पा रहा है, बोल नहीं पा रहा है, जो थोड़ा सा दिमाग से मंद है, उसको आप कैसे पढ़ाइएगा, उसको किस तरह से आपको धीरज रख करके पढ़ाना है, धीरे धीरे करके वो समझेगा। इसके लिए क्या किया जाता है कि एक स्पेशल एजुकेशन कोर्स आया है, ठीक है, तो वो आप कर सकते हैं जी। तो उन्हीं के लिए खबर आया है कि वो लोग अब प्राइमरी के बच्चों को भी पढ़ा सकेंगे। अब यहाँ पे बहुत लोग ये भी सवाल करते हैं कि हम टीचर बनना चाहते हैं, हम क्या करें। तो देखिए, इसमें भी दो तरह के टीचर होते हैं। एक होता है जो छठवीं से आठवीं तक का पढ़ाना है, ठीक है, दसवीं का पढ़ाना है। एक होता है प्राइमरी, जैसे कि एक से लेकर के पाँच तक के बच्चों को पढ़ाना है। किसी भी हालत में आप चाहें तो bed कर सकते हैं, deled कर सकते हैं। ये सब जो कोर्स है एक तरह से शिक्षक बनने का पहला दरवाज़ा है, ठीक है। इसके बाद अब देखिए, इसके बाद एक और आता है, इसमें दो तीन दरवाजे तोड़ना है, ऐसे ही नहीं शिक्षक बन जाता है कोई। आपको या तो bed करना है या इंटीग्रेटेड कोर्स भी एक आता है। देखिए, मैंने कल भी बताया था इंटीग्रेटेड कोर्स के बारे में। इसमें क्या होता है कि दो आ, कोर्स को एक साथ लेकर के चला जाता है, जिसमें आपका एक साल बच जाता है। और यहाँ पे जैसे बीए और bed एक साथ कर लेंगे, बीए और एलएलबी एक साथ कर लेंगे, बीबीए एमबीए एक साथ कर लेंगे, तो ये जो होता है कॉम्बिनेशन ऑफ टू कोर्सेस होता है। इसमें आपका समय बच जाता है, पैसा बच जाता है। तो ये भी आजकल काफ़ी चलन में है। तो अगर आपको टीचर बनना है तो आपको पहले bed करना पड़ेगा, ठीक है। bed कर लीजिए, पहले ही कर लीजिए, पहले से देखिए प्लानिंग करना पड़ता है, इंटर के बाद ही ज़्यादा समय निकाल दीजिए तो फिर इसका एज लिमिट बहुत कम होता है। तो bed करना है, ठीक है, primary teacher बनना है तो deled वगैरह भी कर सकते हैं आप।
तो कहने का मतलब इसके बाद क्या होगा, फिर आपको स्टेट लेवल पे होता है, जैसे टेट क्वालिफाई करना पड़ता है, बिहार में है तो एस टी ई टी करना पड़ता है, सेंट्रल लेवल पे सी टी ई टी का आपको क्वालिफाई करना पड़ता है, साल दो साल में इसका फॉर्म आता रहता है। तो अगर आप सी टी ई टी क्वालिफाई कर लिए हैं, टेट क्वालिफाई कर लिए हैं, या राजस्थान में रीट आपको करना पड़ता है, रीट में लेवल वन लेवल टू है, लेवल वन में आपको प्राइमरी का है, लेवल टू में आपको जो ग्रेजुएशन वाला उनका है। तो ऐसे कहने का मतलब ये है कि आपको इसके बाद टेट क्वालिफाई करना पड़ता है, ठीक है। जब टेट क्वालिफाई कर लीजिएगा तो उसके बाद आपको जो भी मार्क्स उसमें आएगा, ठीक है, उसके बाद आपका जब भी टीचर का वैकेंसी आएगा, ठीक है, जब भी टीचर का आएगा तो उसमें अप्लाई कर दीजिए। उसमें अगर एग्जाम होता है तो आपको मेरिट के आधार पर ले लिया जाएगा। तो टीचर बनने के लिए आपको बी वगैरह शुरू से ध्यान में रखना पड़ता है कि bed करना है हमको, deled करना है। उसके बाद आपको पता करना रहता है कि कब सी टी ई टी का फॉर्म आ रहा है, कब टी ई टी का आ रहा है। सी टी टी मतलब सेंट्रल होता है, मतलब आप ये इंडिया के किसी भी राज्य में जाकर एलिजिबल हो जाएंगे किसी भी राज्य के लिए। वैसे भी आ, अगर कोई व्यक्तिगत राज्य के लिए भी वैकेंसी निकलता है, जैसे मान लीजिए बिहार में टी, टीचर का वैकेंसी निकला तो अदर स्टेट वाले भी अप्लाई कर देते हैं, उनको थोड़ा जनरल कैटेगरी में रख करके हाई कट ऑफ थोड़ा उनका जाता है, बस यही बात है, बाकी ऐसा नहीं है। तो सी टी ई टी क्वालिफाई करते हैं तो उसके बाद आपको जब भी टीचर का वैकेंसी निकलेगा आप, आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, उसमें जो भी नंबर आएगा उसके अनुसार आपका हो जाएगा। तो यही बात है। तो कहने का मतलब कि आज का जो न्यूज़ है वो bed special education जो कोर्स किए हैं ना, वो प्राइमरी के बच्चों को भी पढ़ा सकते हैं, उनके लिए खबर निकल के आई है। बाकी अगर आपको टीचर बनना है तो आपके लिए बहुत बहुत बधाई। तो चलिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नोट के साथ, तब तक ले इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।